नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Khabar Box और आज के इस बुलेटिन में हम बात करेंगे कि पीएम मोदी को मिलने जा रहे एक और विदेशी सम्मान की। प्रतियोगी छात्रों के आगे झुकी यूपीपीएससी की एसडीएम को थप्पड़ जड़ने वाले नरेश मीणा पर हुए एक्शन की, कोचिंग संस्थान पर चले केंद्र के चाबुक की, नीतीश कैबिनेट के बड़े ऐलान की, ओवैसी के विवादित बयान की बात करेंगे, राहुल गांधी पर भड़के अमित शाह की और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में ईवीएम की बीजेपी को पूजा करनी चाहिए। साथ ही रोजगार समाचार में बात करेंगे देश में कौन कौन सी सरकारी भर्तियां निकली हुई हैं और उनसे जुड़ा हुआ क्या है नया अपडेट। पीएम मोदी से खुश हुई डोमिनिका सरकार, कोविड महामारी में मदद करने के लिए पीएम मोदी को देगी अपना सर्वोच्च राष्ट्रीय सम्मान। कोरोना काल में भारत ने हर जरूरतमंद के लिए मदद का हाथ आगे बढ़ाया। पीएम मोदी ने अमेरिका समेत 150 देशों की मदद करते हुए दवाइयों की खेप भेजी थी। अब कोरोना में मदद करने के लिए पीएम मोदी को डोमिनिका अपना सर्वोच्च राष्ट्रीय सम्मान देने वाला है, जिसका ऐलान डोमिनिका सरकार ने कर दिया है और कहा है कि इस महीने प्रधानमंत्री मोदी को अपना सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार डोमिनिका अवार्ड ऑफ ऑनर प्रदान करेंगे। वन डे वन शिफ्ट पर लगी मोहर, प्रतियोगी छात्रों की मांगों के आगे झुका यूपीपीएससी। यूपीपीएससी ने अभ्यर्थियों की डिमांड मान ली है। प्रयागराज में उग्र हुए अभ्यर्थी एक ही दिन में प्रतियोगी परीक्षाओं को लेने की मांग कर रहे थे। अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से मांगों को माने जाने का ऐलान कर दिया गया है। परीक्षाओं की नई तिथि जारी की जाएगी। फिलहाल सात और आठ दिसंबर को परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं। टोंक में एसडीएम को थप्पड़ जड़ने वाला आरोपी नरेश मीणा गिरफ्तार, पुलिस ने किया काबू, समर्थकों ने फिर मचाया बवाल। राजस्थान के टोंक में जमकर बवाल मचा है। वोटिंग के दौरान एसडीएम को थप्पड़ मारने वाले निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन इस दौरान उपद्रवी और दंगाई आपे से बाहर हो गए हैं। पुलिस वालों पर जमकर पत्थरबाजी हुई तो पुलिस ने भी बचाव में लाठीचार्ज किया, आंसू गैस के गोले छोड़े। वहीं फिलहाल स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। महायुति में ही महाराष्ट्र की तरक्की है, बोले पीएम मोदी। कहा कि एक तरफ संभाजी महाराज को मनाने वाले देशभक्त, दूसरी तरफ उनके कातिल को मसीहा मानने वाले लोग। 20 नवंबर को महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव है। वहीं जैसे जैसे वोटिंग की तारीख नजदीक आती जा रही है, विपक्ष पर मोदी का हमला तेज होता जा रहा है। बीते दिन पीएम मोदी ने महाराष्ट्र की धरती पर तीन चुनाव जनसभा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि इस चुनाव में एक तरफ संभाजी महाराज को मानने वाले देशभक्त हैं और दूसरी ओर औरंगजेब के गुणगान करने वाले लोग हैं। कुछ लोगों को छत्रपति संभाजी के कातिलों में मसीहा नजर आता है। पीएम मोदी ने कहा कि अघाड़ी सरकार ढाई साल तक सत्ता में रही, लेकिन कांग्रेस के दबाव में कुछ नहीं कर सकी।
सौ प्रतिशत नौकरी की गारंटी अब कोचिंग संस्थान नहीं कर सकेंगे ऐसे भ्रामक दावा, एक्शन में आई केंद्र सरकार। भ्रामक विज्ञापन देने वाले कोचिंग संस्थानों की अब खैर नहीं होगी। केंद्र सरकार ने इसको नियंत्रित करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। सीसीपीए ने प्रस्तावित पाठ्यक्रम, उनकी अवधि, संकाय योग्यता, शुल्क और धन वापसी नीतियां, चयन दर, सफलता की कहानियां, परीक्षा रैंकिंग और नौकरी की सुरक्षा के वादे, शिक्षण संस्थानों में गारंटी, एडमिशन या प्रमोशन, इस प्रकार के सभी विज्ञापनों पर अब रोक लगा दी गई है। सोनिया गांधी बार बार राहुल बाबा का प्लेन उड़ा रही, लेकिन लैंड नहीं कर पा रही। झारखंड से कांग्रेस पर बरसे गृह मंत्री अमित शाह। झारखंड में पहले चरण के चुनाव होने के बाद दूसरे चरण के लिए बीजेपी ने कमर कस ली है। बीते दिन गृह मंत्री अमित शाह एक बार फिर धारा 370, बांग्लादेशी घुसपैठ और भ्रष्टाचार को लेकर कांग्रेस जेएमएम सरकार पर निशाना साधा। शाह ने कहा कि जेएमएम कांग्रेस झारखंड को अपना एटीएम बनाना चाहती है। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार का समय समाप्त हो गया है। सुन लो घुसपैठियों, अब तुम्हारा भी समय खत्म हो गया है। एक एक को चुनकर बाहर करेंगे, कायदे से नहीं मारेंगे तो उल्टा लटका कर सीधा करेंगे। वहीं शाह ने कहा कि सोनिया गांधी ने राहुल बाबा को कई बार लॉन्च किया, परंतु हर बार फेल हो गई। राहुल बाबा के प्लेन को 20 बार उड़ाया गया, लेकिन लैंड नहीं कर पा रहा। 21वीं बार भी बाबा धाम के एयरपोर्ट पर क्रैश हो जाएगा। हरियाणा विधानसभा सत्र के दूसरे दिन ईवीएम पर फिर गरजा मुद्दा। कांग्रेस विधायक भारत भूषण बोले, भाजपा को ईवीएम की पूजा करनी चाहिए। हरियाणा विधानसभा सत्र के दूसरे दिन ईवीएम को लेकर कांग्रेस और बीजेपी फिर से एक बार आमने सामने आ गई है। अपनी हार का भांडा ईवीएम पर फोड़ते हुए कांग्रेस विधायक भारत भूषण बन्ना ने कहा कि भाजपा को ईवीएम की पूजा करनी चाहिए, जिसके बाद बीजेपी ने हरियाणा में जीत दर्ज की है। जिसके बाद भाजपा के कई विधायकों ने अपनी सीट से खड़े होकर इस बयान का विरोध किया। वहीं सीएम नायब सैनी ने कहा कि सदन में चुनाव प्रक्रिया संबंधी विषय नहीं उठाए जाएं, यह मेरा सदन से आग्रह है। इस पर स्पीकर हरविंदर कल्याण ने कहा कि यदि कोई सदस्य इस पर बोलना चाहता है तो नियमों के मुताबिक उसे लिखित रूप से सदन में यह देना होगा। नीतीश कैबिनेट ने लिया बड़ा फैसला, भूमिहीनों को जमीन खरीदने के लिए देगी एक लाख रुपए की मोटी रकम, तीन प्रतिशत डीए भी बढ़ाया। नीतीश सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में सुयोग्य परिवारों को आवास के लिए जमीन के बदले एक लाख रुपए देने का फैसला किया है। इसके अलावा राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता तिरपन प्रतिशत कर दिया गया है। ट्रैफिक व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए एक सौ तिरपन पदों को मंजूरी दे दी गई है। इसके अलावा ग्रामीण सड़कों के रखरखाव के लिए ग्रामीण सड़क सुदृष्टीकरण व प्रबंधन कार्यक्रम स्वीकृत किया गया है। प्रयागराज में बेकाबू हुए छात्र, बैरिकेडिंग तोड़ी, पुलिस बैकफुट पर, जबरन हटाने पर भड़के दस हजार स्टूडेंट्स। प्रयागराज में यूपीपीएससी परीक्षार्थियों का विरोध प्रदर्शन, वन डे वन शिफ्ट और नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया के खिलाफ जारी है। बीते दिन प्रदर्शनकारी छात्रों और पुलिसकर्मियों में झड़प हो गई। पुलिसकर्मी सादी वर्दी में धरना दे रहे छात्रों को जबरन उठाने पहुंचे थे। पुलिस को देखते ही छात्र एक दूसरे पर लेट गए। छात्रों का कहना है कि पुलिसकर्मियों ने छात्रों के साथ बदसलूकी की और गालियां भी दी। बीजेपी के एजेंडों में ना नौकरी, ना मित्रता और ना ही भाईचारा, अखिलेश यादव ने बीजेपी पर कसा तंज। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने प्रयागराज में प्रदर्शन कर रहे छात्रों का समर्थन किया है। साथ ही बीजेपी सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि प्रदर्शन कर रही बेटियों को बिना वर्दी में उठाने लगे हैं। इन कायराना व्यवहार के लिए मैं निंदा करता हूं। ये सरकार कहती है वन नेशन वन इलेक्शन कराएंगे, लेकिन यूपी में तो ये छात्रों की परीक्षा तक एक साथ नहीं करा पा रहे। इस सरकार के एजेंडे में नौकरी नहीं है, युवाओं के भविष्य के साथ धोखे का काम किया गया है। ये वो सरकार है जो पेपर लीक जानकर कराती है, क्योंकि इनके एजेंडों में नौकरी तो है ही नहीं। अब ओवैसी ने 15 मिनट का जिक्र किया, वहीं उनके भाई 2012 में कह चुके 15 मिनट के लिए पुलिस हटा लो, हम मुस्लिम हिंदुओं को हमारी ताकत दिखा देंगे। महाराष्ट्र चुनाव में ओवैसी और डिप्टी सीएम फडणवीस के बीच जुबानी जंग चल रही है। सोलापुर में पुलिस ने मंच पर ही ओवैसी को भड़काऊ भाषण देने से बचने का नोटिस थमा दिया। इस पर तंज कसते हुए ओवैसी ने फिर 15 मिनट का जिक्र किया। हालांकि तुरंत बाद उन्होंने गुस्ताखी होने की एक्टिंग की, फिर कहा कि वेरी सॉरी। दरअसल 2012 में उनके भाई अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा था कि देश से 15 मिनट के लिए पुलिस हटा दो तो पता चल जाएगा कौन कितना ताकतवर है। सब्जियां और खाने पीने की चीजें हुई महंगी, चार महीने के हाई पर पहुंची थोक महंगाई। अक्टूबर महीने में थोक महंगाई बढ़कर दो दशमलव छत्तीस प्रतिशत पर पहुंच गई है। इससे पहले सितंबर महीने में थोक महंगाई एक दशमलव चौरासी प्रतिशत पर थी। रोजाना की जरूरत वाले सामानों की महंगाई दर छह दशमलव उनसठ प्रतिशत से बढ़कर आठ दशमलव जीरो नौ प्रतिशत हो गई है। वहीं खाने पीने की चीजों की महंगाई नौ दशमलव सैंतालीस प्रतिशत से बढ़कर ग्यारह दशमलव उनसठ प्रतिशत हो गई है। रायपुर में इंडिगो विमान की हुई इमरजेंसी लैंडिंग, नागपुर कोलकाता फ्लाइट को मिली विस्फोटक से उड़ाने की धमकी। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में इंडिगो की फ्लाइट की बीते दिन इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। नागपुर से कोलकाता जा रही फ्लाइट में विस्फोटक की सूचना मिली थी, जिसके बाद रायपुर में एहतियातन इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी। घटना की सूचना मिलते ही एयरपोर्ट पर कड़ी सुरक्षा कर दी गई और विस्फोटक निरोधक दस्ते को बुलाया गया। यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकालकर विमान को तुरंत खाली करवा दिया गया। अब खड़गे और नाना पटोले के सामान की हुई चेकिंग, उद्धव ठाकरे ने सामान जांच पर जताई थी नाराजगी। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयोग के अधिकारियों ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का बैग चेक किया। वे नासिक जिले में चुनाव प्रचार के लिए आए थे। महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले के हेलीकॉप्टर और बैग की भी चुनाव अधिकारियों ने जांच की। वहीं इससे पहले उद्धव ठाकरे के सामान की जांच हुई थी। उन्होंने नाराजगी जताते हुए चुनाव अधिकारियों से कहा था कि मुझे मोदी का बैग चेक करते हुए भी आप लोगों का वीडियो चाहिए।
कोई हमें छेड़ेगा तो फिर हम उनको छोड़ेंगे नहीं, सीएम योगी के बयान से झारखंड की राजनीति में आया उबाल। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ बीते दिन झारखंड के धनबाद पहुंचे, जहां आयोजित चुनावी सभा में योगी आदित्यनाथ ने कहा कि झारखंड को केंद्र पैसा देती है, पर झामुमो, कांग्रेस और राजद के लोग इसे खा जाते हैं। साथ ही कहा कि ये लोग झारखंड की धरती, बेटी, माटी और सुरक्षा में सेंध लगाने आए हैं। ये सभी यहाँ पर अस्तित्व खत्म कर देंगे। ये सभी एक ही थाली के चट्टे बटे हैं, सब एक साथ लूट करते हैं। यहाँ भ्रष्टाचारियों की कोई जगह नहीं होनी चाहिए। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हम किसी को छेड़ते नहीं, लेकिन जो हमें छेड़ेगा फिर हम उसको छोड़ते नहीं। झारखंड में बंद नहीं होगी मैया सम्मान स्कीम, हेमंत ने बीजेपी पर बोला तगड़ा हमला, कहा कि तानाशाह हार गई। झारखंड हाईकोर्ट के फैसले के बाद मैया सम्मान योजना को लेकर हेमंत सोरेन ने इशारों ही इशारों में बीजेपी पर निशाना साधा है। हेमंत का कहना है कि तानाशाह लोग इस स्कीम को बंद कराना चाहते हैं। उनकी पार्टी का आरोप है कि बीजेपी के लोग इसको लेकर पार्टी में याचिका दाखिल कर रहे हैं। आईटीबीपी में कांस्टेबल सहित कई अन्य पदों पर निकली भर्ती। वहीं ओएनजीसी में 2236 पदों पर आवेदन करने की 20 नवंबर लास्ट डेट। आईटीबीपी में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर सहित कई अन्य पदों पर भर्ती निकली है, जिसके लिए आवेदन की अंतिम तारीख 26 नवंबर 2024 रहेगी। वहीं oil and natural gas corporation limited की ओर से अप्रेंटिसशिप के बाईस पदों पर भर्ती निकली है। इस भर्ती के लिए आवेदन की लास्ट डेट 20 नवंबर 2024 है। इसके अलावा और भी सभी सरकारी भर्तियों की विस्तृत जानकारी पाने के लिए गूगल में अभी विजिट करें सरकारी job date dot com website पर। आप विधायक अमानतुल्लाह खान को मिली बड़ी राहत, कोर्ट ने दिया रिहा करने का आदेश। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने 36 करोड़ रुपए की संपत्ति की खरीद में मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में आप विधायक अमानतुल्लाह खान के खिलाफ मामले में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने उन्हें एक लाख रुपए के मुचलके पर रिहा करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा कि उनके खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं, लेकिन उन पर मुकदमा चलाने की मंजूरी नहीं है। उत्तराखंड में चुनाव प्रचार के दौरान बीजेपी की जगह गलती से कांग्रेस दफ्तर पहुंचे मंत्री सतपाल महाराज। केदारनाथ विधानसभा उपचुनाव के लिए प्रचार करने के दौरान राज्य के मंत्री सतपाल महाराज बीजेपी कार्यालय जाने के बजाय गलती से कांग्रेस दफ्तर पहुंच गए। सोशल मीडिया पर इसका वीडियो वायरल हो रहा है। वहीं कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने माला पहनकर सतपाल महाराज का स्वागत किया। भूल का एहसास होते ही सतपाल महाराज वहां से लौट गए। ईडी ने कोलकाता में कई ठिकानों पर मारा छापा, लॉटरी टिकट के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का मामला आया सामने। ईडी लॉटरी से धोखाधड़ी और कुछ प्रभावशाली लोगों को लॉटरी टिकटों के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े भ्रष्टाचार के मामले में जांच कर रही है। इस कड़ी में बीते दिन कोलकाता में कई ठिकानों पर छापेमारी की गई। टीमों ने एयरपोर्ट के पास माइकल नगर में लॉटरी टिकट छपाई कारखाने का छापा मारा। ईडी ने दक्षिण कोलकाता में लेक मार्केट के पास छब्बीस कवि भारती सरानी में एक बिल्डिंग पर भी छापा मारा।
सोना चौहत्तर हजार पार के नीचे आया, बीते पंद्रह दिन में पांच हजार सात सौ सैंतीस रुपए तक कम हुए दाम। वहीं चांदी सतासी हजार पांच सौ अट्ठावन रुपए प्रति किलो बिक रही। सोने चांदी की कीमतों में एक बार फिर नमी देखी गई है। India bullion and jewellers association के अनुसार 10 ग्राम 24 कैरेट सोने के दाम तेरह सौ सोलह रुपए गिर कर तिहत्तर हजार नौ सौ चौवालीस रुपए पर आ गया है। वहीं चांदी की बात करें तो यह दो हजार एक सौ उन्यासी रुपए गिरकर सतासी हजार पांच सौ अट्ठावन रुपए प्रति किलो हो गई है। बीते पंद्रह दिनों में 24 कैरेट सोना पांच हजार सात सौ सैंतीस रुपए यानी कि सात प्रतिशत तक सस्ता हो गया है। क्या बीजेपी सरकार युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ कर रही है? आपकी राय कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और हाँ, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।